नमस्कार आप सब का स्वागत है बॉलिवुड एक ट्रेस अनिश्का शर्मा की फिल्म रब ने बना दी जोडी को रिलीज 9 साल 12 दिसंबर 2008 पूरे हो गए हैं डायरेक्टर आदित्या चोपड़ा की इस फिल्म से अनिश्का ने बॉलिवुड में डेव्यू किया था इस फिल्म में उनके हीरो शारो खान थे फिल्म सुपर हिट रही थी बता दें की अनिश्का सहित बॉलिवुड के ऐसे कई स्टार्स हैं जिनके हम शुकले पाकिस्ताने इंटर्टेन्मेंट इंडिस्ट्री में देखने को मिलते हैं आज आपको ऐसे ही कुछ सेलेब्स के बारे में बताने डा रहे हैं बॉलिवुड एक ट्रेस अनिश्का शर्मा और पाकिस्तानी एक ट्रेस सनम बलोज का चेहरा मिलता जुलता है अनिश्का ने रब ने बना दी जोड़ी 2008, बैंड बाजा बारात 2010, जब तक है जान 2012, पीके 2014, सुल्तान 2016, सहित कई फिल्मों में काम किया है अनिश्का की अपकमिंग फिल्म परी है जो 2018 हुमें रिलीज होगी सनम ने दोरा, 2008, कुछ प्यार का पागलपन, 2011, एक थी पारो, 2011, रोशन सितारा, 2012, सहित टीवी सीरीलों में काम किया है जौन अबराहम और पाकिस्तानी एक्टर अदील हुसेन के लुक में काफी समानता है जौन अबराहम ने जेस्म, 2003, इतिबार, 2004, पाप, 2003, धूम, 2004, इलान, 2005, काल, 2005, सहित कई फिल्मों में काम किया है जौन की अपकमिंग फिल्म पर मानू है जो 2018 हुमें रिलीज होगी वहीं अदील ने बिन रोए, 2015, ओमन जहां, 2016, दो बारा फिर से, 2016, फिल्मों में काम किया है उन्होंने टीवी सीरिल दुनिया गोल है, 2007, दाम, 2010, मुहबत शुक का सितारा है, 2014, सहित कई फिल्मों में काम किया है ट्रेस कृती सेनन और पाकिस्तानी एक ट्रेस सरिज का फेस भी काफी हद तक मिलता जुलता है कृती ने हीरो बन थी, 2014, दिलवाले, 2015, राब्ता, 2017, फिल्मों में काम किया है उनकी अपकमिंग फिल्म अर्जुन पटियाला है, जिसकी शूटिंग अभी जारी है वहीं, अरिजने हजारों साल, 2012, माही आएगा, 2012, अमनशीन, 2012, वो, 2013, मेरी बेटी, 2013, तुम मेरे पास हो, 2015, इंतकाम, 2015, सहित अन्यसी पीलों में काम किया है बलेवुड एक ट्रेस चित्रांगदा सिन का फेस, पाकिस्तानी एक ट्रेस शायरा शहरोज से मिलता जुलता है चित्रांगदा ने हजारों ख्वाहे श्रें ऐसी, 2003, ये साली जिन्दगी, 2011, देसी बवोय, 2011, इंकार, 2013, सहित अन्यसी फिल्मों में काम किया है चित्रांगदा की अपकमिंग फिल्म साहिब, बीबी और गैंस्टर तीन है इसी तरह शायरा शहरोज ने टीवी सीरियल मेरा नसीब, 2011, मुहबत रूठ जाये तो, 2011, तनहाई या नए सिलसिले, 2012, कुक के कहानी, 2012, सहित अन्यसी में काम किया है वहीं, उन्होंने फिल्म हो मन जहां, 2016, में काम किया है